सब्सक्राइब कीजिए theperfectclasse channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट video सबसे पहले देखने के लिए।
स्टूडेंट theperfectclasse में आप सभी का स्वागत है। शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet नंबर 15 डिस्कस कर रहे हैं। 17 नवंबर 2020 की worksheet है class 6 के बच्चों की। विषय है हिंदी। विद्यार्थी अपना नाम लिख लेंगे, कक्षा अध्यापक का नाम लिख लेंगे worksheet स्टार्ट करने से पहले। ओके, तो स्टार्ट करते हैं worksheet. प्यारे बच्चों, आज से हम जो पाठ पढ़ने जा रहे हैं वह आपकी पाठ्यपुस्तक बसंत में पाठ 5 है। ये पाठ एक निबंध है। पाठ का नाम है अक्षरों का महत्व। अक्षरों का महत्व नामक निबंध के लेखक गुणाकर मुले ने अक्षरों के इतिहास के बारे में बताया है कि पुस्तकें अक्षरों से ही बनती हैं। आइए अब हम पाठ को पढ़कर अक्षरों के महत्व के विषय में जानें। अक्षरों की कहानी। ये पुस्तक अक्षरों से बनी है। सारी पुस्तकें अक्षरों से बनी हैं। तरह तरह की पुस्तकें, तरह तरह के अक्षर। दुनिया में अब तक करोड़ों पुस्तकें छप चुकी हैं। हजारों पुस्तकें रोज़ छपती हैं। तरह तरह के अक्षरों में हजारों की तादाद में रोज़ ही समाचार पत्र छपते रहते हैं। इन सब के मूल में है अक्षर। हम कल्पना भी नहीं कर सकते कि यदि आदमी अक्षरों को ना जानता तो आज हम दुनिया का, आज इस दुनिया का क्या हाल होता। कोई कह सकता है कि हम अक्षरों को अनादिकाल से जानते हैं। अक्षरों का ज्ञान हमें किसी ईश्वर से मिला है। पुराने ज़माने में के लोग सचमुच ही सोचते थे कि अक्षरों की खोज ईश्वर ने की है, पर आज हम जानते हैं कि अक्षरों की खोज किसी ईश्वर ने नहीं बल्कि स्वयं आदमी ने की है। अब तो हम ये भी जानते हैं कि किन अक्षरों की खोज किस देश में किस समय हुई है। तो शब्दार्थ दिए हुए, तादाद का मीनिंग होता है संख्या, मूल मीन्स असली, दुनिया का मीनिंग है संसार, अनादिकाल कहते हैं जो सदा से चला आ रहा हो, ज्ञान का मीनिंग है परिचय, ईश्वर भगवान को कहते हैं। ठीक है, गद्यांश के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो पहला क्वेश्चन है बच्चों, अक्षरों की खोज किसने की है? तो इसका आंसर हम लिख देंगे, अक्षरों की खोज स्वयं आदमी ने की है, क्योंकि हमारी worksheet में दिया हुआ है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 2 में अक्षर ध्वनि, स्वरों और व्यंजनों के प्रतीक होते हैं। उदाहरण के लिए हिंदी, उर्दू और बांग्ला आदि शब्दों में प्रत्येक अक्षर के लिए उसकी ध्वनियाँ निर्धारित हैं। कुछ चित्रों से भी संकेत व्यक्त होते हैं। नीचे कुछ चित्र दिए गए हैं, उनसे क्या सं-, संकेत व्यक्त होते हैं बताओ। इसका तो चिन्ह से पता चल रहा है स्कूल आगे, स्कूल आगे है। ये गोल चक्कर को कहते हैं या तो, या घुमाव को भी कहते हैं। ठीक है, गोल चक्कर या घुमाव एक ही बात है। ये दाहिना मोड़ है, ये बायां मोड़ है। ठीक है, ये देख लीजिए, आपको यही लिखना है यहाँ पर।
किसको दर्शा रहे हैं ये चिन्ह, आपको वो लिखने हैं। अब क्वेश्चन नंबर थ्री है बच्चों, आपके घर में या आसपास कौन कौन से काम लिख कर किए जाते हैं, लिखिए। तो बहुत सारे लिख कर किए जाते हैं, हम कुछ लिख देते हैं इसमें। हमारे घर में या आसपास निम्नलिखित काम लिख कर किए जाते हैं, जैसे आप लिख दीजिए डायरी लिखना, स्कूल का होमवर्क, ठीक है, करना, और लिख दीजिए राशन की लिस्ट बनाना, जो सामान आता है घर में, अपने घर के खर्चों का हिसाब रखना आदि, ठीक है, बहुत सारे काम हैं। अब क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, जैसे पाठ में अक्षरों के बारे में बताया गया है, आप अपने विद्यालय के बारे में बताते हुए दस वाक्य लिखिए। तो हम विद्यालय के बारे में लिख देंगे। क्या लिखेंगे? मेरा विद्यालय बहुत ही सुंदर है। दूसरी लाइन में लिख देना आप, मेरा विद्यालय ज्ञान का मंदिर है। थर्ड लाइन, मेरे स्कूल में सभी प्रकार की शिक्षा और पाठ्यक्रम गतिविधियों की सुविधाएं हैं। मेरे विद्यालय में कक्षा एक से बारह तक के बच्चों को शिक्षा दी जाती है। मेरे विद्यालय में बहुत बड़ा खेलने का मैदान है जिसमें बच्चे फुटबॉल और क्रिकेट भी आसानी से खेल सकते हैं। सिक्स लाइन में लिखेंगे, मेरे विद्यालय में बहुत ही अच्छे प्रधानाचार्य और शिक्षक हैं। सातवीं लाइन में लिखेंगे, मेरे स्कूल में सभी प्रकार के खेलकूद की ट्रेनिंग दी जाती है। एट्थ लाइन में लिखेंगे, स्कूल में कई प्रकार के प्रतियोगिताओं का आयोजन समय समय पर किया जाता है। ठीक है, यहाँ पर कई प्रकार की कर दीजिए आप लोग की प्रति प्रतियोगिताओं का। ठीक है, नेक्स्ट लाइन में लिखेंगे, मेरा विद्यालय बहुत ही साफ सुथरा है क्योंकि यहाँ स्वच्छ भारत अभियान के अंतर्गत सफाई पर बहुत ध्यान दिया जाता है। और लास्ट में लिख देंगे, हर साल मेरे विद्यालय के सभी छात्र और अध्यापक पिकनिक मनाने जाते हैं। ठीक है बच्चों, तो विद्यालय के ऊपर दस लाइनें लिखनी थी, वो हमने लिख दिए दस वाक्य। ठीक है, तो आपको अगर मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.